अद्भुत व्यक्तित्व के धनी जय shivacharya महान हैं। अद्भुत साधना ध्यान करते आत्मोत्थान है। भले आपकी साधना गाता प्रकाश यशगान है। atmagyani सदगुरुदेव आचार्य सम्राट पूज्य श्री shivmuni जी महाराज साहब के लोक कल्याण की मंगल भावनाओं के साथ सतशः नमन।
मैं निमित्त हूँ या मैं जीव हूँ? निमित्त की रिस्पॉन्सिबिलिटी अलग है और अंदर बैठा हुआ जीव की रिस्पॉन्सिबिलिटी अलग है। दो जब तक भेद नहीं करोगे आप सुख दुख के चक्र में चार गति चौरासी लाख में भटकते रहोगे। निमित्त का लक्ष्य सिद्ध बनना नहीं है और निमित्त सिद्ध नहीं बनेगा, निमित्त अरिहंत नहीं बनेगा। अरिहंत कौन बनेगा? जीव बनेगा। यात्रा किसकी है? ये एक पड़ाव है निमित्त का। निमित्त का एक पड़ाव है जिसमें निमित्त जो फाइल लिखा क्या है वो निमित्त पूरी करेगा, पर जीव कहाँ है? जीव अपने लक्ष्य से भटक गया। मालिक का लक्ष्य है फैक्ट्री में कमाई होनी चाहिए। क्या प्रोडक्ट्स बन रहा है ये महत्व का नहीं है, उसको कमाई मिलने से मतलब है। तुम प्रोडक्ट कितने भी अच्छे बनाओ लेकिन लॉस में जा रही गाड़ी, मैनेजर को बुलाओगे सब चेंज करो, अपने को इनकम जिसमें होती है उसको प्रोत्साहन दो, है ना। तो अभी निमित्त के निमित्त से नुकसान हो रहा है जीव का या प्रॉफिट हो रहा है वो देखो, क्योंकि यात्रा जीव की है, जीव के लिए निमित्त है, निमित्त के लिए जीव नहीं है। जीव के लिए निमित्त है, यानी बॉडी माँ के गर्भ में किसके लिए बनी? जीव आया तो बनी ना, जीव नहीं आता तो। और अभी जीव को निकाल दे, रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ जाएगी निमित्त की? अभी जीव को मैं निकाल दूँ, पाँच मिनट के लिए साइड में रख दूँ भगवान के पास में, नहीं थोड़ी देर बाद आना, बाद में देंगे इसको। और फिर निमित्त के नाटक देखो क्या करता है निमित्त, और निमित्त के साथ क्या होता है ये देखो। सिर्फ आप ध्यान में जाके देखो कि जीव अभी मेरा पाँच मिनट के लिए बिल्कुल स्वस्थ स्थिति में जमा हो गया है, और निमित्त अब के साथ क्या होगा सबको पता चल गया कि अब जीव गया, है ना। कायोत्सर्ग का मतलब क्या है? जीते जी काया को अलग डाल करके जीव में रह करके काया के ड्रामे देखो। कायो सर्ग, काया को अलग करो। काया किसकी है? निमित्त की है। काया किसकी है? नाम किसको दिया? जीव को दिया कि निमित्त को दिया? काया को दिया ना। बॉडी जब पैदा हुई नाम किसको दिया है? जो शरीर को ही दिया ना। तो अगर काया को अलग करो यानी निमित्त को अलग करो और अंदर बैठे जीव को देखो। अब जीव अपने में रहे तो निमित्त कर्म काटने का साधन है, और निमित्त के निमित्त से कर्म जीव के ऊपर आ रहे हैं तो गाड़ी प्रॉफिट में है कि लॉस में है? जीव के ऊपर कार्मण शरीर कर्म बढ़ाया कि घटाया? जब आए थे माँ के घर में आए थे उस दिन जितने कर्म लाए थे पॉजिटिव या नेगेटिव, उसमें आपने बढ़ाए या घटाए। हमारे को ये बॉडी मिली थी जीव की यात्रा को, जो अनादिकाल से चार गति चौरासी लाख जीव में घूम रहा है, ये तो मालूम है जीव घूम रहा है, निमित्त तो नहीं घूमेगा, निमित्त तो यहीं रह जाएगा। इसकी बॉडी यहाँ पे माँ ने बनाई और एक दिन शमशान में ले जाकर रिश्तेदार सब छोड़ देंगे, जिनको आप अपने अपने मानते हो वही छोड़ के आएंगे, बाकी को क्या लेना देना। कितने कोरोना काल में मरे, कोई किसी के बारे में सोचा? लेकिन जो जिस आपके नज़दीकी दो पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस पचास सौ दो सौ जितने होंगे, जिसके जितने होंगे उतने हो, उसको विहार करा के आ जाएंगे, भैया हो गई आपकी यात्रा पूरी। तो निमित्त के निमित्त से निमित्त की रिस्पॉन्सिबिलिटी को पहला स्टेप देना है या जीव को देना है? हमारा प्रश्न यह है, निमित्त को जिम्मेदारी को महत्व देना है या जीव की जिम्मेदारी को महत्व देना है? मालिक को महत्व देना है या मैनेजर को देना है? जीव को देना है ना, जीव है ना मालिक, है ना। अब आपकी फैक्ट्री में निमित्त को कोई महत्व ना मिले और आपके नीचे वालों को सब महत्व मिले, सब उनकी सुने, आपकी कोई सुने नहीं और आपको रिटर्न में कुछ ना मिले, बल्कि उनकी तनख्वाहों में पूरी ज़िंदगी बीत जाए, तो फिर आपकी फैक्ट्री का क्या फ़ायदा? ऐसे जीव को अगर फ़ायदा नहीं मिल रहा है तो निमित्त का, ये मनुष्य जन्म का कोई उपादेय नहीं, कोई फ़ायदा नहीं है। बल्कि हमने और कहते हैं ना, मूल पूंजी है मनुष्य जन्म को मनुष्य जन्म बचा के रखना, प्रॉफिट है देवगति तक जाना और लॉस है तिर्यंच गति में जाना, है ना। और कार्य सिद्धि है यहाँ से पंचम गति सिद्धालय की तैयारी करना, यानी अरिहंत सिद्ध की ओर हल्के हल्के बन के उस स्टेप में आगे आगे बढ़ जाना। हंड्रेड परसेंट नहीं गए तो ninety percent, eighty percent, seventy percent, thirty three percent तक भी गए तो पासिंग मार्क है, है ना। हमारे भारत में <laughs> थर्टी थ्री परसेंट, अभी तो बच्चे नाइन्टी नाइन के पीछे नीचे टिकते नहीं है, लेकिन हमारे ज़माने में जब हम पढ़ते थे तो थर्टी थ्री परसेंट वाले को भी अपन समझते पास तो हो गया, <laughs> पास तो हो गया, <laughs> है ना। तो कम से कम हम अपने जीव को थर्टी थ्री परसेंट तो दें, प्लस में, माइनस नहीं कह रहा हूँ। यानी जिस दिन वो कर्म लेकर के आया हो उसमें से कर्म घटा करके उसको आगे बढ़ाने के लिए, यानी सिद्ध शिला की ओर आगे बढ़ने के लिए, अपने लक्ष्य की ओर अगर हम थर्टी थ्री परसेंट भी बढ़ते हैं तो हम समझते हैं कि हमारा ये भरत क्षेत्र का मनुष्य जन्म का, jinvani सुनने का, Jain धर्म में पैदा होने का, ऐसे अच्छे खानदानी माँ बाप मिलने का हमारे को कुछ फ़ायदा हुआ। और आप भी इसी तरह से प्लस में आ सकते हो। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागने को नहीं कह रहे हम, बल्कि और अच्छी तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाओगे। क्यों कि जब आप, मैं आपको उदाहरण देता हूँ, आपको फैक्ट्री में खूब अच्छा प्रॉफिट हुआ और खूब आनंद से भरे हुए हो और आप घर पे गए और रोज़ की तरह रूटीन चलता है और आपकी वाइफ ने बहुत सारी बातें संसार की इधर उधर की सब कंप्लेंट्स आपके माइंड में डाल दी, लेकिन आप आनंद से भरे हुए हो, आपको कोई इफेक्ट हुआ उन घटनाओं का? आपने कहा कोई बात नहीं, ठीक है चलो इतनी निपटा, ये भी एक निपटा और शांति से रहो। और एक दिन आप बहुत स्ट्रेस से भरे हुए हो चारों तरफ से फैक्ट्री में नुकसान है और परेशानियाँ हैं, स्ट्रेस से भरे हुए हैं वो, और इधर से रूटीन में रोज़ की तरह उन्होंने सारी बात करी है, कोई नई बात नहीं की हो, बल्कि वो रोज़ से थोड़ी कम ही की, लेकिन आपका सारा दिन भर का स्ट्रेस था वो किस पे निकल जाएगा? वाइफ पे निकल। अब वाइफ का क्या दोष है उसमें? अब हम क्या कहेंगे, मैं इतना थका मारा परेशान स्ट्रेस से भरा आया हुआ और तुमने ध्यान नहीं रखा। हम सारा उसको सुधारने की बात कर रहे हैं। अब स्ट्रेस आपने इकट्ठा किया, आनंद में आप थे, जब आनंद में थे आपने उसको सहज ऐसे चुटकी में निकाल दिया। फैक्ट्री में भी बड़ी से बड़ी घटनाएं घटती है तो उनको आपने ऐसे सहज से सुलझा दिया और आराम से निपटा निपट गए। और इधर स्ट्रेस से भरे हुए थे तो आप छोटी-छोटी बात के ऊपर इरिटेट हो रहे हैं और वो इरिटेशन रोज़ बढ़ता जा रहा है, एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, धीरे धीरे पहले लेवल से दूसरे लेवल, तीसरे लेवल से यहाँ तक आ गया है ना। आज डिप्रेशन और टेंशन है क्या है, रोज़ दिन का थोड़ा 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 स्ट्रेस इकट्ठा होता जा रहा, होता जा रहा, होता जा रहा है, और लंबे समय के बाद वही बीमारी बन रहा है, वही टेंशन बन रहा है और वही रोग का कारण बन रहा है। अब वहाँ ना तो फैक्ट्री हैंडल हो रही है, ना बॉडी हैंडल हो रही है, ना फैमिली हैंडल हो रही है, बल्कि बंदा जाके बोलता है यहाँ से भाग जाऊँ तो अच्छा है। सुसाइड करना यानी क्या है, वो समझता है मैं मैदान छोड़ के भाग जाऊँ इससे सुखी हो जाऊँगा, सुखी थोड़ी होता वो। आज जो भी इस तरह से स्ट्रेस में आकर के सुसाइड कर रहे हैं, भाग रहे हैं मैदान छोड़ के, आपको मैदान छोड़ने के लिए, भागने के लिए Jain धर्म नहीं कहता है। Jain धर्म कहता है पहले आनंद से भरो और आनंद से फैक्ट्री चलाओ। अभी आप आनंद के लिए फैक्ट्री चला रहे हो, आनंद से भरे हुए हो और हम आपको स्वाध्याय करा रहे हैं, और मैं खुद स्ट्रेस में भरा हूँ तो आपसे क्या स्वाध्याय लूँगा? आप मेरे को बस जज कर लोगे महाराज खुद तो जीवन में कुछ और जी रहे हैं और बातें कुछ और कर रहे हैं, क्योंकि आप हमारे से ज़्यादा लोगों से मिलते हो, हम तो एक लिमिटेड एरिया में जीते हैं। आपके पास अनेक तरह के साधु संत आते हैं, अनेक तरह के लोग सुनते हैं, अनेक तरह के मोबाइल के ऊपर आप चीज़ें सुनते हो, आपको पता चलता है कौन व्यक्ति किस लेवल पे खड़ा हुआ है, क्या बात कर रहा है, समझ में तो आ जाता है। तो ऐसे ही आप जब आनंद से भरोगे, और आनंद से कब भरोगे? जीव के पास आनंद है, निमित्त के पास आनंद नहीं है। आनंद, शांति और सुख, ये तीन चीज़ें सबको चाहिए। चाहिए नहीं चाहिए बोलो? कब तक चाहिए? लाइफ लॉन्ग चाहिए। और बॉडी टेम्परेरी है कि जीव टेम्परेरी है बोलो? बॉडी टेम्परेरी है। अब जीव परमानेंट है और जीव के पास आनंद है, शांति है, सुख है। अगर आप जीव का ध्यान करोगे हर टाइम तो हर टाइम आनंद से जियोगे। अब जीव का ध्यान करते हुए बॉडी का काम कर सकते नहीं कर सकते हो? इसको खाना पीना, फैक्ट्री चलाना, रिस्पॉन्सिबिलिटीज अदा करना, मम्मी की सेवा करना, वाइफ के देखना, फैक्ट्री के जो भी आपकी जिम्मेदारी है लेन देन करना, जीव में रह के कर सकते नहीं कर सकते? कहाँ जीव कोई आपको पर्सनल काम नहीं दे रहा है, जीव तो खाली अटेंशन, होश। जैसे एक माँ और बच्चे का उदाहरण देते हैं भगवान हमेशा कि एक माँ खाना बना रही है, और बच्चा बाहर खेल रहा है, खाना तो शरीर बना रहा है, उसकी अटेंशन कहाँ है? बच्चा क्या कर रहा है, किसके साथ है, क्या कर रहा है, ध्यान उसका उधर है। अब जब एक माँ खाना बनाते हुए बच्चे का ध्यान कर सकती है तो आप फैक्ट्री चलाते हुए जीव का ध्यान नहीं कर सकते? बोलो। आप इसको दृष्टांत के साथ गठित करो, कर तो सकते हैं, लेकिन आदत हमारी पड़ी हुई है केवल फैक्ट्री चलानी है और जीव को महत्व नहीं देना है ना। अब उस आदत को बदलना यही एक पुरुषार्थ है, और कुछ नहीं करना। कोई यहाँ पे भगवान हमको स्पेशल ध्यान की क्रिया तो सुबह शाम जैसे दो टाइम शरीर को आप भोजन देते हो मेंटेनेंस करने के लिए, नहीं तो ये भोजन शरीर काम नहीं करेगा, कितने दिन नहीं खिलाओगे। अगर आपको कहे कि मेरे पास आधे घंटे का भोजन देने के लिए शरीर को समय नहीं है, दिन में दो बार आधे आधे घंटे का समय नहीं है और मैं फुल टाइम वर्क करता रहूँ, तो कितने दिन करोगे? आखिर शरीर जवाब दे देगा। ऐसे ही आप फुल टाइम आप इस निमित्त के पीछे लगे और जीव के लिए आपके पास टाइम ही नहीं है, तो जीव कितने दिन आपको सपोर्ट करेगा? चौवालीस साल से तो वो सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि पिछली चार्जिंग लाए वो डिस्चार्ज हो रही है। लेकिन आखिर एक समय आएगा कि आपकी चार्जिंग ख़त्म हो जाएगी और कार्बन शरीर बढ़ता चला जाएगा और वो इतना दब जाएगा नीचे आनंद और शांति कि अभी उस समय भगवान कितना ही उपदेश दे कुछ काम नहीं आएगा। देखो आपको एक बीमार आदमी और डिप्रेशन वाले आदमी को आप कितना ही उपदेश दो, ध्यान का दो, धर्म का दो, कुछ समझ में आता है उसको? लेकिन समय से पहले ही वो कर ले और उस तरह तो वो डिप्रेशन टेंशन आने ही नहीं देगा। 20 साल की उम्र में इतना काम करते, इतने लगे रहते हैं फुल टाइम कि वो अपने हेल्थ की, अपने जीवन की, अपने धर्म की कोई चिंता नहीं करते। फुल टाइम एक ही व्यक्ति, मेरा स्टेटस, मेरा व्यक्तित्व, मेरा पैसा कमाऊँ, ये लगाऊँ। और एक करते करते 40 साल की उम्र तक वो इतने स्ट्रेस और परेशान हो जाते हैं कि बीमार और परेशान होकर के डॉक्टर के पास जाते हैं कि डॉक्टर साहब जितने पैसा लेना है ले लो, पर मुझे 20 साल पहले वाला स्वास्थ्य दे दो। दे सकता कोई डॉक्टर? लेकिन अगर आप 20 साल की उम्र में ही अपने आप को मेंटेन करके चलते हैं, विभाग करते हैं कि भाई इतने घंटे मुझे जीव को देना है, इतने घंटे शरीर को देने हैं और बाकी टाइम मैंने स्टेटस को देना है, तो अगर मेंटेन करोगे तो 20 साल बाद भी कैसे मिलोगे? फ्रेश मिलोगे। तो वो वो मेंटेनेंस सिखा रहे हैं आपको। मैनेजमेंट है, मेडिटेशन और क्या है, मैनेजमेंट है। पहले अपने जीव को मैनेज करो और फिर जीव आपके बॉडी को मैनेज करेगा और फिर बॉडी फिर आपकी पूरी निमित्त के संसार को मेंटेन करेगी। बॉडी में मन, बुद्धि, इंद्रियां सब आ गई। बॉडी में मन भी आ गया क्योंकि मन आपका मैनेजर है, मैनेजर आपकी आज्ञा में नहीं है तो आप क्या करोगे? बुद्धि आपकी प्रधानमंत्री है, फैक्ट्री में जो आपने सेकंड नंबर रख रखा है वो प्रधानमंत्री बुद्धि है, और जो इंद्रियां हैं वे आपकी सेविकाएं हैं, दासियां हैं, दास है। पांचों इंद्रियां, आँख, नाक, कान, जो हम जहाँ जहाँ से देख के लाते हैं, सब सूचनाएं ला के देती है, वहाँ ये हो रहा है, वहाँ ये हो रहा है, इस डिपार्टमेंट में ये हो रहा है, इस डिपार्टमेंट में ये हो रहा है, सारी सूचना आएगी। और बुद्धि आपकी मंत्री प्रधानमंत्री वो निर्णय लेगी क्या करें क्या नहीं करें, और मैनेजर उस पर विचार करेगा क्या करें, और मालिक तक पहुँचा देगा। मालिक है अहंकार में, वो छाप लगाएगा, मेरे मैनेजर ने कह दिया सो ओके, मेरे मंत्री ने कह दिया सो ओके, मेरी दास दासियों ने कह दिया ठीक है, वो देखता ही नहीं कुछ, वो स्टाम्प लगा देता है, यानी स्टाम्प लगा दिया, यानी अहंकार ने छाप लगा दी, यानी कर्म पक्का हो गया। अब हम यहाँ उल्टा चलते हैं, अहंकार को भेद करते हैं, अहम मैं कुछ हूँ, वहाँ भेद करते हैं कि निमित्त और आत्मा में अंतर है, आकार और निराकार का ब्रेक किया, इसी का नाम भेद विज्ञान। भेद यानी डिफरेंट, विज्ञान यानी विशेष अनुभव के साथ, अपने अनुभव से, इसको ऐसे तो अलग नहीं कर सकते हैं कपड़े की तरह, तो हमने अनुभव से भेद किया कि शरीर अलग है और आत्मा अलग है, दोनों को भेद करके अब ध्यान तो देना है निराकार के ऊपर और काम लेना है आकार से, आकार यानी निमित्त। अब वो दोनों को भेद करके देखता है, जो भी घटना आती है उसको भेद करके देखता है, मैनेजर का भी भेद करता है, मंत्री का भी भेद करता है, इंद्रियों के कार्य को भेद करता है कि कौन सा कार्य जीव के लिए काम आ रहा है, कौन सा कार्य निमित्त का है, दोनों में भेद करके जो जरूरी है निर्णय लेता है और आगे बढ़ जाता है। तो अगर आप इस तरीके से मैनेजमेंट करोगे तो आप एक या पांच फैक्ट्री चलाओगे तभी फ्री रहोगे, और ऐसे जैसे कर रहे हो वैसे करोगे तो एक फैक्ट्री में इतना स्ट्रेस से भर जाओगे कि घर जाओगे तब तक ना मम्मी की सेवा होगी ना मैडम की सेवा होगी, बल्कि उल्टे वो कहेंगे कि इससे क्या फ़ायदा। हमने सारा व्यापार किस लिए शुरू किया? आनंद से, शांति से, सुख से पहले मैं जीऊँ और मेरे परिवार भी आनंद शांति सुख से जिए। अब देखो आज की डेट में कि क्या सब वैसा हो रहा है, नहीं हो रहा तो फिर से अवलोकन करो, टर्निंग ही करनी है, दिशा मोड़नी है। ये साधना और कुछ नहीं है, दृष्टि परिवर्तन है। हमारी आंखें तो खुली है पर आंखों के ऊपर पट्टी लगी हुई है, किसकी? निमित्त की। मैं निमित्त हूँ, जबकि पट्टी हटेगी तो मैं जीव आत्मा हूँ और निमित्त खाली एक सेवक है। जैसे मोदी कहते हैं ना, मैं प्रधान सेवक हूँ, काम तो 140 करोड़ लोग कर रहे हैं, उनका प्रतिनिधित्व हूँ। ऐसे मैं जीव आत्मा हूँ और काम ये इंद्रिया मन बुद्धि से ले रहा हूँ। इंद्रिया मन बुद्धि से काम लेने के लिए मैंने ये साधन मिले हैं, इसको आप उपयोग करो स्वभाव में रहकर। बस दो चीज़ों पे अपना सारी साधना का स्वाध्याय का सार है। ये जो लक्ष्य बनाया ना, अरिहंत सिद्ध बना, अभी मुनि जी ने जो भजन गाया है, बहुत पूरे इस भजन में साधना भरी हुई है, इसको जी लो तो काम हो जाएगा।
अरिहंत बनना है, सिद्ध बनना है। देखो इसमें साधना पूरी दे दी। आज मिली jinvani, आराधक बनना है। jinvani हमको मिली, इस jinvani से हमको बतलाया है कि शरीर अलग है और आत्मा अलग है, बाकी हमको क्या पता। jinvani ने हमें बताया कि आत्मा अलग है और शरीर अलग है। अब मैंने महत्व किसको देना है? आत्मा को महत्व देना है। सार आत्मा में है, जो चाहिए मुझे आत्मा में है, और उपयोग मुझे इस शरीर का करना है, जो मुझे साधन मिला है। जैसे आप यहाँ आए हो, सिटी से जहाँ पे आए हो, तो साथ में कोई गाड़ी लेके आए हो, गाड़ी क्या है? साधन है। साधन ठीक नहीं हो तब भी कहाँ, साधन को मेंटेन करना है, उपयोग करना है लक्ष्य के लिए, ताकि मैं जहाँ जाना चाहूँ जा सकूँ। अभी वर्तमान में मैं पास्ट को भूल जाऊँ, पास्ट को तो याद ही नहीं करना, जो है सो है। हर जीव में ये एबिलिटी है अरिहंत बनने की, सिद्ध बनने की। ये एबिलिटी से हटो मत कि हर जीव में एबिलिटी है अरिहंत बनने की, सिद्ध, है ना। और यही jinvani कहती है कि सब में योग्यता है, SOHAM. अब वर्तमान में भूत को भूल जाओ, फ्यूचर को भी भूल जाओ, वर्तमान में जिस समय मैं जीव आत्मा अपने स्वभाव में हूँ तब मैं अरिहंत हूँ। जब मैं विभाव में हूँ यानी निमित्त बन गया, उस समय मैं निमित्त हूँ। बस इतना ही करना है। तो जब स्वभाव क्या है, अब जीव का स्वभाव अलग है, निमित्त का स्वभाव अलग है। निमित्त का स्वभाव सड़ना है, गलना है, बदलना है, भूत भविष्य में जाना है, कर्ता बनना है, क्रिया प्रतिक्रिया करना है, एक्शन रिएक्शन करना है, अच्छा बुरा करना है, सही गलत करना है, ये सही हो गया, ये गलत हो गया, ये सब निमित्त का स्वभाव है। और जीव का स्वभाव क्या है, इन सबको जानो और देखो, इन सबको जानो और देखो। जब भगवान के अंडर में बारह सौ तेरह सौ साधु साध्वी है, सबको जानते हैं, देखते हैं, किसी के इन्वॉल्व नहीं करते हैं। कोई प्रॉब्लम आई तो उसके लिए ज़रूरी है उसका समाधान दिया और वापस अपने में रहते हैं। तो इतने बड़े आचार्य होते हुए स्वभाव में रह करके घंटों दिनों तक अपनी साधना कर रहे हैं। और दूसरी तरफ देखते हैं बीस पच्चीस के आचार्य हैं, लेकिन वो उसमें इतने इन्वॉल्व है, एक एक को सुधारने में लगे हुए, एक एक की वृत्तियों में परेशान है और उसको लेके उनको स्ट्रेस है। वो आके पूछते हैं आप इतना सबको कैसे हैंडल करते हैं? भगवान कहते हैं मैं तो कुछ करता ही नहीं। देखो पूछ लो, भगवान कहते हैं मैं तो कुछ करता ही नहीं, सब हो रहा है, सभी अपने अपने कर्तव्य से कर रहे हैं, मेरे को तो कोई आती है बात, हम लोग पूछते हैं ऐसे क्या करना है, तो भगवान थोड़ा सा सुझाव देते हैं ऐसा नहीं ऐसा कर लो, वो भी करे तो ठीक, नहीं तो राम राम। ऐसे जीव के अंदर में वर्तमान में स्वभाव में रहना। अब अरिहंत वर्तमान में बनना है हमको, भविष्य में बनेंगे तब बनेंगे। आपको वो बहुत कठिन लग रहा है ना, वर्तमान एट प्रेजेंट की बात करो, लाइफ तो एट प्रेजेंट में है ना, फ्यूचर को बाद में देखते हैं। एट प्रेजेंट में लाइफ है और एट प्रेजेंट में मैं आनंद में हूँ, शांति में हूँ। कौन? जीव। भेद करो और निमित्त से काम ले रहा हूँ, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी निमित्त की मिली पर आनंद से करेगा। निमित्त स्ट्रेस में नहीं जाएगा, क्योंकि जीव से उसको ऊर्जा मिल रही है, जीव से आनंद मिल रहा है, जीव से शांति मिल रही है, जीव से सुख मिल रहा है। जैसे लगे स्ट्रेस में आ रहा है निमित्त, वापस दो मिनट के लिए शांत बैठ करके अपने नेचर में, स्वभाव में, जीव में चला जाता है, फिर से बैटरी चार्ज कर लेता है और फिर घंटों वापस निमित्त का उपयोग करता है। गाड़ी में पेट्रोल दिन में एक बार ही भरते हो ना, कि बार बार तो नहीं भरते हो। ऐसे सुबह उठ करके एक बार बैठ करके अपने को चार्ज कर लो, ध्यान में बैठ करके, और अपने को आनंद से शांति से भर लो।
और फिर निमित्त को नाश्ता भी कराओ, निमित्त को फैक्ट्री पे भी लेके जाओ, निमित्त को उपयोग भी करो, निमित्त को काम लो। और लगे दोपहर बारह एक दो बजे तक बहुत थक गया है निमित्त, स्ट्रेस में आने लग रहा है, तो बीस मिनट पच्चीस मिनट फिर उसको एकांत में बिठा करके जीव के साथ उसको चार्ज करो और फिर वापस आनंद से भर जाओ और फिर शाम तक सेवा दो। सेवा लेनी है ना इसकी। लगे शाम को बहुत थक गया है, फिर बीस तीस मिनट के लिए इसको शवासन में ले जाओ, पूरा रिलैक्स कर दो, बॉडी के एक एक पार्ट को रिलैक्स करो और वहाँ पे आनंद से भरो। आनंद तो हमारे पास है, हर जगह पे आत्मा है, जहाँ जहाँ हमको संवेदन महसूस हो रहा है, वेदन महसूस हो रहा है, खाली कहाँ नहीं है, ऊपर के बाल काटो वहाँ पे नहीं होगी, ऊपर का नाखून काटो वहाँ पे नहीं है, बाकी सब जगह के आत्मा प्रदेश हैं जहाँ पे आपको फीलिंग महसूस हो रही है। तो जहाँ भी आप रिलैक्स हो जाओगे और ये ऊपर का ये जड़ रिलैक्स हो जाएगा और आप आनंद से भरे हुए हो। ऐसे रात भर भी ऐसे आनंद, अगले दिन भी ऐसी, ऐसे 24 घंटे अरिहंत जैसा जीना है। जहाँ आप लगे कि मैं फिसल गया पुरानी आदत से, वृत्ति से, वहाँ प्रतिक्रमण करो। यही तो आलोचना है। इंट्रो सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन क्या है? खुद ही खुद का निरीक्षण करो कि मैं कहाँ जीव को छोड़ करके निमित्त में, अकेले निमित्त में फंस गया हूँ। और निमित्त का जितना काम चलना है वो पूर्व कर्मों से चलना है। वर्तमान में पुरुषार्थ क्या है मेरा? स्वभाव में रहना, स्वभाव में रह करके रोल करना। विभाव है कि मैं ये कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं यानी जीव तो कुछ करता नहीं, और निमित्त जितना पुण्य लाया उतना ही करेगा। दो अवस्था है, एक है पुण्य, एक है पाप, है ना। अगर आपको निमित्त को सक्सेस करना है तो आपके साथ पुण्य चाहिए, और अगर आपको जीव को सक्सेस करना है तो पुण्य और पाप दोनों को क्षय करके आनंद में रहना चाहिए। हम लोगों को जब हंड्रेड परसेंट हम जीव के पीछे लगे हुए हैं तो हमको न पुण्य करना है न पाप करना है।
देखो, दो धर्म है, एक साधु का धर्म है, गृहस्थ का धर्म है। साधु तो कुछ करते नहीं, आपके घर में जाते हैं, जो कुछ मिलता है पात्र में भर के ले आते हैं, लाते हैं ना। हम कुछ नहीं करते ना, कपड़ा भी आपसे लेते हैं, मान लीजिए आपसे लिया, इनसे लिया, कपड़ा भी आपसे लेते हैं, भोजन भी आपसे लेते हैं, मकान भी आके ठहरते हैं आपसे लेते हैं, लेते हैं कि नहीं? हम कुछ करते हैं? हमारा कोई बिजनेस है, कोई बैंक बैलेंस है? नहीं ना, सब आपसे लेते हैं और देते आप देते हो। तो भगवान ने हमें कहा कि गृहस्थ और साधु का एक रिश्ता है। गृहस्थ हमारे माई बाप भी है और शिष्य भी है, है ना। आप हमारे शिष्य भी और माई बाप भी हो। माई बाप का मतलब क्या है कि हमारी रक्षा आप ही करते हो। जैसे हम यहाँ आए, आज्ञा ली हमने ठहरने के लिए, आज्ञा ली और भोजन अपने पात्र में लाए, भोजन लिया और भोजन कर लिया, कल करके छोड़ दिया, कोई चिंता नहीं। कोई चिंता है हमें? मैं अपनी बात कर रहा हूँ। मज़े में रहते हैं, कल भूख लगेगी फिर जाएंगे, इनके घर से नहीं मिला दूसरे घर से चले जाएंगे, नहीं मिला तो क्या हो गया, जो मिला वो ले लेंगे, नहीं मिला उपवास कर लेंगे।
ये घर नहीं मिला, किसी वृक्ष के नीचे बैठ जाएंगे, कुछ तो जगह मिलेगी ना, प्रकृति ने दी है। सोच की बात मैं कह रहा हूँ। ये साधु का धर्म है। जो bhagwan mahaveer का साधु ऐसा साधु है, वो कुछ नहीं रखता अपने पास, पर आनंद से जीता है। और साधुओं के, सनातनी साधुओं के पास जाओ, वो धन भी रखते हैं, मठ भी बनाते हैं और इकट्ठा करते हैं, दुखी रहते हैं। हम सुखी हैं क्योंकि भगवान की आज्ञा का पालन करते हैं। और स-, ये साधु का धर्म है। गृहस्थ का क्या धर्म है? धन कमाना भी है आपने। धन जो आप कमाते हो केवल अपने लिए नहीं कमाते, परिवार के लिए भी है, समाज के लिए भी है, देश के लिए भी है। देश की रक्षा होती है तो धन देते हो कि नहीं आप? टैक्स के द्वारा देते हो या चंदा देते हो, कुछ भी देते हो, तो आपकी जिम्मेदारी कितनी बड़ी है। देश आपने संभालना है, परिवार आपने संभालना है, बच्चों को आपने संभालना है। साधु घर में आए उसको भी आपने देना है, नहीं देते? देते हो ना, देते हो ना। तो वो जो आप देते हो तो आपका ग्राफ बढ़ता है। जो आपने भोजन बनाया, कोई संत आपके घर से लेके गया, तो कितना पुण्य कमाते हो आप। इस जन्म का नहीं, जन्मों जन्मों का पुण्य कमाते हो। bhagwan mahaveer की एग्जाम्पल देता हूँ। नयसार के भाव में वो राजा ने लकड़ियों काटने के लिए कहा था। वो लकड़ी काटने के लिए अपने सेवकों को लेके गया। लकड़ियाँ काटी, दोपहर साथ में लाए थे भोजन। उनका नियम था कि पहले मैं किसी साधु को भोजन करा के आहार करूँगा। सबने भोजन खोला, उसने देखा कोई साधु तो है नहीं। bhagwan mahaveer का पहला भाव कह रहा हूँ आपको मैं, bhagwan mahaveer का उसका नियम था कि कोई मेरे घर में आए मैं उनको भोजन कराऊंगा। नियम था एक, भोजन मैं करने से पहले उनको भोजन करवाऊंगा। तो देखा सबने अपनी अपनी गठरी खोली खाने लगे। उस जीव ने देखा कोई कुछ भी कोई है नहीं। वृक्ष के ऊपर चढ़ के देखा तो कोई साधु उधर से आ रहे, वो भी मार्ग भटक गए हुए थे। बड़ा खुश हुआ। वो साधु आए, भगवान ये आहार ले लो। साधु ने देखा, बना लिया आहार। जैसे आप गाड़ी लेके जाते हो, अपने लिए नाश्ता लेके जाओ, रास्ते में कोई साधु आते हैं उनको आहार दे सकते हो, कितना पुण्य कमा लेते हो। पानी रखो, रात पानी की एक बॉटल रखो, कोई साधु रास्ते में आता है आप उसको अपने हिस्से से दे देते हो तो बहुत बड़ा पुण्य कमा लेते हो, क्योंकि आपने अपने लिए बनाया, उसको दिया तो ये दान की भावना हो गई। तुम्हारे घर में तुम खाना, बहनें भोजन बनाती हैं, भोजन अपने नहीं बनाती, भोजन बनाते समय बहनें ये भाव रखे कि मेरे द्वारा बनाया हुआ भोजन कोई साधु कोई ब्राह्मण, कोई भूखा व्यक्ति आके ले जाए तो मेरा बनाया हुआ भोजन सार्थक हो जाए। ये भाव रखे, भाव, भावना की बात कह रहा हूँ। आए ना आए अलग बात है। तुम भोजन खाते हो, कोई साधु अचानक आ जाता है, तुम भोजन खाना शुरू करते हो तो अपने हाथ से आधी रोटी भी दे देते हो, आपने अपना कर्तव्य निभा लिया। तो उसने दूर से साधुओं को देखा, साधु आए, उन्होंने भोजन लिया। भोजन लेने के बाद साधुओं ने सोचा कि हमें तो भोजन मिल गया, इसको भी कुछ देना चाहिए। तो साधुओं ने उनको ज्ञान दिया, दृष्टि दी नैसार के भाव में। वो दृष्टि मिली, सम्यक दृष्टि। सताईस भाव के बाद वो महावीर बने। महावीर बने, एक नियम का पालन किया था कि मैं कोई साधु को भोजन दूं तब भोजन करूं, बाकी सबने नहीं किया। तो गृहस्थ का कर्तव्य क्या है? चार कर्तव्य, दान, शील, तप और भावना। आप अपनी कमाई से कुछ हिस्सा देना ही चाहिए। इसको देना चाहिए। कबूतर लोग, कबूतर अहिंसक प्राणी है। बेचारा जब बिल्ली आ जाए तो आंखें बंद कर लेते हैं कि बिल्ली चली जाएगी, बिल्ली झपटन लगा लेती है। इतना भोला प्राणी है। गाय, गाय इतना भोला जीव है, गाय और कबूतर इसको देना ही चाहिए। आज गाय की क्या दुर्दशा हो रही है। पहले भारत में दूध की नदियाँ बहती थी, आज गवर्नमेंट ने जैसे लोगों ने गाय को कत्ल खाने में भेज दिया। क्या हालत होगी देश की, देखो इतनी बाढ़ आ रही है, सब कुछ बदल रहा है। ये प्रकृति को हमने वन काट दिए, वन खाली कर दिए, वर्षा होती थी वर्षा नहीं हो रही, सब हमने इम्बैलेंस कर दिया सब कुछ, उसके कारण हो रहा है। पहले घर में आनंद श्रावक के पास चालीस हज़ार गायें थी, एक श्रावक थे चालीस हज़ार गायें, और कामदेव के पास साठ हज़ार गायें थी, अस्सी हज़ार गायें थी। उस समय गाय का धंधा चलता था। उनके बारह व्रत भगवान के पास गए, उन्होंने बारह व्रत ले लिए। श्रावक के बारह व्रत है, साधु के पांच महाव्रत है। तुम्हारे भी नियम है, ऐसा नहीं कि तुम काम धंधा करो। उन्होंने नियम ले लिया कि जितनी मेरी कमाई आएगी उसके आगे मैं बांट दूंगा। लिमिट रखो कि मुझे इतनी कमाई आती है, मैं बांट देना। अपनी कमाई का कुछ हिस्सा देना ही है आपने। मुसलमान लोग देखो, वो दस परसेंट देते ही हैं। मुसलमान लोग ब्याज पे नहीं पैसा देते, दस परसेंट दान देते ही हैं वो। हमारे यहाँ क्या है, जितना कमा आप बिल्डिंग बड़ी करते चले जाओ, देने की भावना ही नहीं लोगों को। ना सरकार को टैक्स देते हैं, ना अपने देते हैं। मेरा बेटा बड़ा हो जाए, मेरा मकान वहाँ बन जाए, हांगकांग में फ्लैट ले लूँ, वहाँ ले लूँ, वो सब हम ऐसे पड़ गए। नहीं, दान देने से बढ़ता है। जितना दोगे, दान के दो ही तरीके हैं, पैसा क्या है, या तो भोग कर लो और या दे दो, ये तो नाश हो जाएगा। तुम्हारा पैसा तुम्हारे बेटे के काम आ जाएगा। क्या काम आएगा? बेटा तस्वीर लगा देगा और आपका नाम आपके नाम करवा लेगा, फैक्ट्री आप दूसरे नाम हो जाएगी। संसार का नाम ऐसा। तो गृहस्थ का कर्तव्य क्या है कि मेरे कमाया हुआ धन पर आपका कम धन परिवार के लिए भी है, समाज के लिए भी है, देश के लिए भी है, और कोई साधु साध्वी आए उसके लिए। हमारे shraman sangh में बारह सौ साधु साध्वी हैं, chaturmash होते हैं, ठहरते हैं, उनके रहने की व्यवस्था, भोजन की व्यवस्था, इलाज की व्यवस्था कौन करेगा? हम थोड़ा करेंगे। आजकल इतना महंगा इलाज दस दस लाख ऑपरेशन में खर्चा हो जाता है। व्यवस्था होती है, पहले कुछ नहीं होती थी। एक फाउंडेशन बन गई, इसमें लोगों ने पैसा दे दिया, किसने एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, बीस लाख, फाउंडेशन तैयार हो गई। एक सोच की बात मैं कह रहा हूँ, लोगों पैसा आप लोगों ने दिया, और एक ऐसा तुम जो फैक्ट्री चला रहे हो, फैक्ट्री तुम्हारी नहीं है, तुम एक पार्ट हो, तुम उसके लिए चलाए, तुम अपने को समय दो। मैं अपनी बात जो मुख्यतः हमने जीव को देना है, हम जीव तो कौन कर दिया, निमित्त के लिए काम। shivmuni, मैं shivmuni shivmuni करता हूँ, क्या shivmuni है? आज shivmuni मन साधु बन गया, Acharya भी बन गया। क्या Acharya है? शरीर का Acharya होगा ना, जीव का तो कोई Acharya नहीं है। जीव तो अलग है ना, shivmuni और shivmuni के भीतर जीव, जीव तो अलग है ना। जीव कोई Acharya नहीं, जीव कोई मुनि नहीं, जीव कोई पुरुष नहीं, जीव कोई स्त्री नहीं, मात्र जीव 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 जीव, अकेला जीव, मैं और तुम एक। ये किताब बहुत पावरफुल है, ये समझ लो गीता है, रोज पढ़ो इसको। SOHAM की साधना है। सो यानी सिद्ध भगवान की आत्मा और मेरे समान है। सो यानी छब्बीस देवलोकों की देवों की आत्मा मेरे समान है। सो सभी जीव मेरे समान है, पशु पक्षी के जीव मेरे समान है, नरक निगोद के जीव मेरे, ये आत्म दृष्टि है। हम सब अलग है ही नहीं, आए तुले प्यासु, हम सब एक हैं। शरीर अलग अलग है, शरीर को महत्व देना ही नहीं, दृष्टि बदलनी, ये साधना दृष्टि बदलने की है। तुम कहते मेरे पास समय नहीं है, समय बहुत है, पर हमने इसको महत्व नहीं दिया। मैं कहा चार दिन का शिव करना बड़ा मुश्किल है, कैसे जाऊँ, फैक्ट्री कैसे छोड़ूँ? नहीं, तुम्हारा अटैचमेंट फैक्ट्री में लगा हुआ है, निमित्त के लिए फैक्ट्री चल रही है, जीव के लिए नहीं चल रही। दृष्टि बदल दो। पूना चमासा इतना जोरदार था कि पहले शिविर में दस हज़ार लोग थे। दस हज़ार लोगों ने एक दिन का शिविर किया, दस हज़ार लोगों ने। मैं प्रशंसा नहीं कर रहा अपना, बस इतने लोगों ने शिविर किया, छोड़ के आ गए हम।
और यहाँ बैठ के आनंद में है। लोग चौमासे की बेनती करते हैं हमें। एक आदमी बम्बे आया, पाँच करोड़ खर्च करता हूँ, चले चमासा कर लो, इस कफाई कहता चमासा कर लो। मैं कहा नहीं भाई, हमें ना करोड़ चाहिए ना चमासा चाहिए, हमें कुछ नहीं चाहिए। क्यों? दृष्टि बदल गई। जब हम भोजन करते हैं तो दोष नहीं लगता। बहनें भोजन बनाती, छः का जीवों की हिंसा नहीं होती। हमारे निमित्त लगता, हमें भी लगता है, हम कहते हैं भी दोष लगता है, स्वीकार करो। हम कहते हैं मीठा मीठा गप, कड़वा कड़वा थू। ये बेचारी भाई भोजन बहनें बनाती हैं, सब कुछ करती हैं, इनके घर से तो ले आएँ और सारा पाप इनको दे दें। क्यों भाई, हमारा भी हिस्सा है, हमारे लिए भोजन बनता है, तुम कमाई करते हो, हमारा भी हिस्सा लगता है, हमें भी दोष लगता है। हम क्या देते हैं आपको? हम धर्म देते हैं।
सब कुछ वही है।
हमारे पास ये है, बस दृष्टि बदलनी है। हमारे पास ये है, तुम जो देते हो गृहस्थ का और साथ, मैंने कहा ना अम्मा पीरों की भूमिका, तुम हमारे माई बाप भी हो, तुम्हारे शिष्य भी हो। शिष्य की जगह शिष्य हो, माई बाप की जगह माई बाप हो, क्योंकि तुम अपनी कमाई का हिस्सा साधु तुम्हारे घर से लेता है। मकान, कपड़ा, दवाई, तो आप लोगों से आप हंस के देते हो, हमारे लिए देते हो। तो मैं कहता हूँ कल ऐसी स्थिति भी आ जाए फिर भी स्वीकार है हमें। कल को मुझे ऐसी स्थिति भी आ जाए, क्योंकि भेद करो, shivmuni का शरीर, शरीर में आ गया मन और बुद्धि और इंद्रियाँ, ये तीनों घुमाते हैं हमें। जीव की सबसे बड़ी भूल कि जीव ने अप, जीव क्या आत्मा, मैंने कहा ना, जिस्म और रूह का जीव रिश्ता है दोस्तों, उम्र भर साथ रहे मगर मुलाकात न हुई। और रूह माने आत्मा, जिस्म शरीर चौबीस घंटे साथ में है। जी कितना याद किया जीव को आपने, अपनी माँ को याद कर लिया, बच्चों को याद कर लिया, अब जीव को कितना याद किया। सोचा ही नहीं जीव के बारे में। सोचना है जीव के बारे में, सोचना है जीव के बारे में, दृष्टि बदल जाएगी आपकी, काम चलता रहेगा, फैक्ट्री भी चलेगी, एक फैक्ट्री बना ली दूसरी अपने आप और बढ़ रही है। ये धर्म करवाता है, ये ना ये करते ना मैं करता हूँ, धर्म करवाता है। सब दानम धम्म जनाति, सब रसम धम्म, सबसे ऊंचा है धर्म का दान, सबसे ऊंचा है धर्म का बल। महावीर ने हमें क्या दिया? धर्म दिया ना। तीर्थंकर भगवान, समंदर स्वामी भगवान धर्म ही देते हैं ना। समोसरण लगता है, इसमें लिखा है राजा महाराजा इंद्र इंद्राणी साधु साध्वी श्रावक श्रावका पशु पक्षी महावीर भगवान के समोसरण में आते हैं। और भगवान आत्मा की बात करते और की बात ही नहीं करते। हे आत्मन, अपने को जानो, तुम कौन हो, आए कहाँ से, जाना कहाँ है। अनंत काल बीत गए संसार में भ्रमण करते करते, कभी पुण्य कमाया देवलोक चले गए, और कम कमाया तो मनुष्य बन गए, और नीचे पाप कमाया पशु बन गए, और पाप नरक में चले गए। मैं और आप चार गति चौरासी लाख, इसे छुटकारा पाना है। जीव कैद है शरीर में, सिद्धशिला में जाना है हमने। हमारा लक्ष्य है तुम घर में रहते हुए भी मोक्ष के अधिकारी हो। भगवान ने ऐसा नहीं कि सब दीक्षा ले लो, धर्म को सबसे ऊंचा मानो, दान, शील, मर्यादा का तप, यथाशक्ति तप करो। मान लीजिए महीने में थोड़ा तप करो, बारह प्रकार का तप है। आप चार रोटी खाते हो, तीन खाओ, ये भी तप है। ध्यान भी तप है, कौशक भी तप है। रस को छोड़ देना, मान लीजिए मीठा छोड़ दिया, कभी दूध छोड़ दिया, कभी मक्खन छोड़ दिया, बड़ा प्रकार का तप है, है? तप और भाव, उच्च भावना रखो कि मेरे द्वारा किसी का भला हो, मैं किसी का दिल ना दुखाऊं, निंदा ना करूं। ये चार भावना आप तुम्हारा गृहस्थ के लिए, ये हमारे इस तरह से जियो जीवन, संविभाग करो सबका, फिर देखो जीवन बनता, फिर जीवन बदलेगा, फिर दृष्टि बदलेगी, फिर समय निकलेगा, सब निकलेगा। फैक्ट्री जाने की जरूरत ही नहीं, अपने काम चलता रहता है। ये भाई जब पुण्य बढ़ते हैं ना, धीरू अंबानी के पास क्या था? कुछ भी नहीं था। जब एक समय था, पुण्य चमका तो ऐसे चमका। और पुण्य कब चमकता है? जब तुम्हारा, तुम किसी को देते हो। आज तुम मनुष्य बने हो, तभी मनुष्य बने कि पहले जन्म में अच्छा काम किया था, तभी आपको Jain धर्म मिला, माता पिता मिले, संस्कार मिले, धर्म मिला, वाणी मिली, तब आगे बढ़ जाओगे।
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि।
भाव प्रार्थना। अरिहंत परमात्मा श्री सीमंधर स्वामी भगवान को त्रिकाल नमस्कार नमस्कार नमस्कार। आप विराजमान हैं महाविदेह क्षेत्र में। कितना सौभाग्य वहाँ के लोगों का जो आपके चरण शरण में हैं। और अशोक वृक्ष के नीचे विराजमान प्रभु, आप अनंत लोगों को करुणा दे रहे हो, ज्ञान दे रहे हो, ध्यान दे रहे हो, साधना दे रहे हो। आपकी शरण में देवी देवता, इंद्र इंद्राणी, राजा महाराजा, साधु साध्वी, नर नारी, त्र्यंच, पशु पक्षी सब लाभान्वित हो रहे हैं। आपकी दिव्य वाणी सुन रहे हैं, आपके दिव्य लड़के दर्शन कर रहे हैं, आपके द्वारा बताया हुआ ध्यान सीख रहे हैं, अनंत अनंत कर्मों के रज को समाप्त कर रहे हैं। प्रभु मेरी प्रार्थना है, मेरी अर्ज है, मेरी अरदास है, मेरी प्यास है, मेरी अर्चना है, मुझे जीवन में कुछ भी नहीं चाहिए। आपकी वाणी में मैंने सत्य का बोध पाया है, समकत का बोध पाया है। और शरीर और आत्मा का भेद, दो हिस्से करना, शरीर और आत्मा का भेद। जब चार दिन का शिविर करोगे ना, भेद ये ऑटोमेटिकली करना है। दो हिस्से, एक शरीर है, एक आत्मा। ये शरीर आकार है, इसमें पांचों इंद्रियां हैं, मन है, बुद्धि है, त्वचा है। शरीर क्या है, मलमूत्र से भरा हुआ है, गंदगी है, सब नौ द्वारों से गंदगी निकलती है, पर इसमें आत्मा शुद्ध है। जीव शुद्ध था, शुद्ध है, शुद्ध ही। जीव पर कोई कर्म नहीं लगती, कार्बन शरीर भी ऊपर रहता है, जीव को कर्म छूता नहीं, पर जीव भीतर है। जब आयुष कर्म निकल, जीव आगे चला जाता है। वो जीव, हाँ, उस जीव का ध्यान करना, जो मैं आपको कह रहा हूँ ना, जीव का ध्यान हमेशा, वो जीव कैसा अष्ट गुणों से युक्त है। जीव में अनंत ज्ञान है, अनंत दर्शन है, अनंत सुख है, अनंत शक्ति है।
जीव निराकार है, जीव का वजन नहीं है, जीव क्षय सम अटल बगाना, सिद्धशिला जाना जीव का वो जीव तुम्हारे भीतर है। वो साधना महावीर की जो हम जो हमें मिली है अरिहंत परमात्मा से देना चाहते हैं, वो असाधना है। तो कभी भी कर सकते हो आप, लक्ष्य बनाओ, सब हो जाएगा। जैसे आप घूमने जाते हैं कि नहीं जाते हैं ना बाहर, कभी घूमने गए होंगे तो फैक्ट्री कैसे चलती, घर कैसे चलता है, समय निकालते हो ना, शादी होती है समय निकालते हो ना, यहाँ आए समय निकालना ना, ऐसे चार दिन के लिए छुट्टी जाना है, वहाँ ध्यान करने लिए जाना है। भेद विज्ञान, जड़ और जीव का भेद करना है। और जो साधना केवल चार घंटे चौबीस घंटे की, आप चलो उठो बैठो, दो तत्व हैं, शरीर अलग और आत्मा अलग। भोजन करो, शरीर भोजन कर रहा है, जीव आनंद में। जीव ने अभी अन्न का दाना ग्रहण नहीं किया, एक अन्न का दाना जीव ने नहीं खाया, पानी की बूंद नहीं जीव ने पी, ये शरीर ने दिया। शरीर खाता है, नष्ट होता है, खाता है, चला जाता है, ये शरीर का काम। शरीर अलग है और आत्मा अलग है, दोनों का भेद ज्ञान। शरीर और आत्मा का भेद विज्ञान कर जीव पर श्रद्धा करते हुए सत्य का क्षय संकट बनाऊं, आपके श्री चरणों का सानिध्य प्राप्त कर अपने परम लक्ष्य मैं लक्ष्य सिद्धालय को प्राप्त करूं। ये आत्मा आनंद आनंद रूपी है। परमात्म तत्व साले संकल्प विकल्प से दूर स्वभाव में लीन रहने वाले योगी जन इसको जानते हैं। मैं भी योगी बन जाऊं, ध्यानी बन जाऊं, मेरे जीवन का सारा समय सभी कुछ जीव को जीव में स्थित कर, ये साधना है हमारी। जीव को जीव में ठहर कर, ये साधना है अपनी। ठहरना कठिन कैसे होता है? बस परमात्मा में बनने में आपकी चरण शरण में लग जाए और मुझे कुछ नहीं चाहिए प्रभु। ये बाहर प्रार्थना हम ध्यान में भी कर सकते, कभी भी पढ़ सकते। जैसे आप ध्यान कर रहे, बच्चों को पास बिठाओ, बच्चे तुम भी ध्यान करो, खाना खाते इकट्ठे खाना खाओ। जिस घर में भजन और भोजन इकट्ठा होता है वो घर मंगलकारी बनता है। इकट्ठे भोजन करो, चाहे रोज नहीं कर सकते, इतवार को इकट्ठे करो। और जब ध्यान करते हो बच्चों को पास बिठाओ। बच्चे जब पाँच, जितनी बच्चे की उम्र हम कहें उतने मिनट का ध्यान करो। ध्यान कराना के श्वास को देखना है। बच्चे ज़्यादा ध्यान करते हैं, बच्चों प्योर होते हैं, उनको पता जो करो मानते हैं तुम्हारी बात को। तो बच्चों को भी ध्यान करो, खाना बच्चों को साथ खिलाओ, संस्कार दो, एक बच्चे के साथ समय बिताओ, बच्चे बन जाओ, बच्चे की तरह बच्चे खेलो, बच्चों के साथ मस्ती करो। यदि गलती हो जाए तो क्षमा मांगो, बच्चे तुम ठीक कहते हो, मैं गलत हूँ, ऐसा ना कि मैं तो बास हूँ। कई बार बच्चे ठीक होते हैं, हम गलत होते हैं, हम बच्चों को दबा देते हैं। नहीं, बच्चे ठीक होते हैं, ठीक है तुम्हारी बात भी सही है। तो ये इग्नोर करने की बात नहीं है। That is the part and parcel of your life. बच्चों को सिखाओ, बच्चे तुम दो हो, एक शरीर और एक आत्मा जीव।
सब बच्चों को बताते हैं।
मैं अपना कार्य करते हुए जब इनकी सेवा की ज़रूरत है तब हंड्रेड परसेंट हाजिर हूँ, और इनको मेरी ज़रूरत है तब ये मुझे आवाज़ लगा देते हैं ये काम करना। ऐसे निमित्त और दो दो पार्टनर है एक साथ में, बोला दोनों को बैलेंस बना के रखना है। अभी क्या हमने एक को तो हंड्रेड परसेंट महत्व दे रखा है, एक को बिल्कुल इग्नोर करके रखा है, फिर भी उसकी जीव की महानता है कि चौवालीस साल से आपको सहयोग दे रहा है वो। अगर वो एक सेकंड भी आपका साथ छोड़ दे कि ये पार्टनर मेरा तो ध्यान नहीं था, मुझे कुछ देता ही नहीं, मैं काहे के लिए इसके टाइम वेस्ट करूँ। एक समय के लिए भी अगर जीव हमारी उपेक्षा कर दे अपने बॉडी की, तो हमारी बॉडी की वैल्यू क्या है। तो अस्तित्व को महत्व देने से व्यक्तित्व छाया की तरह चलता है। अस्तित्व और व्यक्तित्व दो चीज़ें हैं। अस्तित्व मुख्य है, व्यक्तित्व गौण है। तो गौण को गौण की जगह रखो, मुख्य को मुख्य की जगह रखो, ठीक है ना। जैसे फैक्ट्री में मालिक मुख्य है, मालिक के लिए मैनेजर है।
फोकस है ना, पढ़ना है।
अब मैनेजर मुख्य हो जाए और मालिक गौण हो जाए तो फैक्ट्री का हालत क्या हो। हमारी ये हालत है, हमारा शरीर मुख्य हो गया है और हमारा अस्तित्व गौण हो गया है। इसको वापस ये जो हम कर रहे हैं इसमें हमारा कार्य हंड्रेड परसेंट सही होने वाला है। जो बिगड़ा हुआ है ना, जो आपके चेहरे के ऊपर स्ट्रेस चल रहा है ना, वो आप अगर एक महीना ऐसे जी के देखो प्रैक्टिकल, जैसे आप हंड्रेड परसेंट उसके ऊपर फोकस कर रहे हो ना, ऐसे हंड्रेड परसेंट अपने जीव पे फोकस करते हुए बाय प्रोडक्ट में इसको उपयोग करो, तो देखोगे आप थोड़े ही समय में आपके चेहरे पे वही आनंद, वही शांति है। सिर्फ खाली उस पर फोकस करना है, कोई इसके लिए क्रिया नहीं बदलनी है, काम नहीं बदलना है, काम सब वही चलेंगे, वही फैक्ट्री चलेगी, वही परिवार है, वही सब लोग हैं, यही शरीर है, यही मन है, सिर्फ दिशा बदलनी है। ड्राइवर के पास में ब्रेक और सब अपने हाथ में रहने चाहिए। जैसे अपन दृष्टांत दें, घोड़े की लगाम, अब लगाम हमारे हाथ में नहीं है और घोड़े पे आपको बिठा दो, कहाँ जाके डालेगा, क्या हालत करेगा वो आप ही जानो, वही जाने। लेकिन लगाम आपके हाथ में है तो जब चाहिए तब आप क्या करते हैं, खींचते हैं, उपयोग करते हैं, जब चाहिए तब ढील छोड़ते हैं, आगे उसको एड़ी लगा दे, चल भाई आगे। ऐसे हमारे पूरा मन, बुद्धि, इंद्रियां, विचार, परिवार, संसार सारा निमित्त का जितना है वो जीव के लिए है, जीव उसके लिए नहीं है। जहाँ जरूरत पड़े जीव को उसका उपयोग करे, नहीं तो उसको शांति से बिठा के रखे। कि इनके पास वो चीज़ है, यानी धर्म है, स्वभाव है, जिसको समय देना चाहिए उसको समय दे रहे हैं, वो जिसको समय नहीं देना चाहिए उस पर पूरी ज़िंदगी लगा रहे हैं। इसलिए वो नमन करते हैं कि भाई जो काम हम नहीं कर सक रहे वो आप कर रहे हो। देवता भी नमस्कार करते हैं, क्यों बोलते हैं? देवता भी मोह में पड़े हुए हैं, ये मोह को तोड़ने में लगे हुए हैं।
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि।
मैं आत्मा हूँ, बोलो मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ, मेरा घर सिद्धालय है, आत्मा का घर सिद्धालय है। मैं आत्मा हूँ, मेरा घर सिद्धालय है, मैं निश्चित सिद्धालय जाऊँगा। ये आपका एक संकल्प होना चाहिए कि मेरा घर ये नहीं है। आत्मा का घर कहाँ है? छब्बीस देवलोक पार के ऊपर पैंतालीस लाख सिद्ध शिला जहाँ महावीर गए, अनंत सिद्ध गए, वहाँ मेरा घर वहाँ है, मुझे वहाँ जाना है। इसके लिए पांच सीढ़ियाँ हैं, कैसे चढ़ोगे? पहला श्रद्धा। श्रद्धा श्रद्धा हृदय से आती है। आपके खून के कतरे कतरे में जीव के प्रति श्रद्धा कि मैं जीवात्मा। सुनो, आप निमित्त को भूल जाओ, जीव, जीव को प्रमुखता दो, मैं जीवात्मा। उठते बैठते चलते सोते खाते पीते किसको महत्व देना? जीव को। ये अपने आप हो जाएगा। जैसे माँ, बच्चा कहीं खेल रहा हो, माँ का ध्यान कहाँ है? बच्चा कहीं बाहर तो नहीं गया, कोई देख तो नहीं रहा। छोटा बच्चा होता तो माँ खाना बनाती, बच्चे का ध्यान रखती है। ऐसे जीव, आप फैक्ट्री में जाओ तो जीव का ध्यान रखोगे। फैक्ट्री चल रही है, मैं कहाँ हूँ? जीव, श्रद्धा, जीव के प्रति प्रयास, जो संकल्प किया है उसके लिए पूर्ण रूप से मेहनत करना। जैसे आपने फैक्ट्री चलाई तो मेहनत करके फैक्ट्री बनी। आप संकल्प किया, आपने श्रद्धा की है कि मैं जीव के प्रति, जीव निराकार है, ये आकार में निराकार है, उसमें आठ गुण हैं। पूरे ब्रह्मांड में जहाँ जीव अकेले हैं, कोई किसी से कोई वास्ता ही नहीं है, हर जीव अकेला, अष्ट गुणों से युक्त, वो सिद्धालय जाएगा। मैं अपनी करने से जाऊंगा, तुम अपनी करने से जाओगे। प्रयास, जो संकल्प किया है उसका पूर्ण प्रचार करना चाहिए। स्मृति, जो संकल्प किया है उसको याद रखो, ऐसा नहीं कि भूल जाओ। जो संकल्प किया है उसको याद रखना है। रिमेंबर, जो संकल्प किया हो तुम्हें याद रहना चाहिए, उसमें तुम्हारे जीवन में जागरूकता आएगी, एकाग्रता। संकल्प पर कंसंट्रेट ऑन your mind कि मैंने संकल्प किया था। विवेक, हमारी बुद्धि विवेक से युक्त होनी चाहिए। होश पूर्वक, होश रखो तो संकल्प पूरा होता है। ये है संकल्प। श्रद्धा, प्रयास, स्मृति, एकाग्रता, विवेक द्वारा आप आगे है भाव प्रतिक्रमण। प्रतिक्रमण में अपन कई प्रकार की आलोचना करते हैं, उसका सारा प्रतिक्रमण है।
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि,
आगे आलोचना प्रतिक्रमण, आलोचना करना कि मैंने झूठ बोला, चोरी की, निंदा की, किसी का मन दुखाया, उसके लिए मैंने क्रोध, मान, माया, लोभ किया, अनुमोदन किया, आलोचना करने, कड़वे शब्द बोले, तो मैंने उठते बैठते हिलते चलते दुख दिया किसी जीवों को, स्वभाव में न रहा हो तो मैंने जो निंदा, सुबह से लेकर अभी तक जो कर्म किया सारा शरीर ने किया, आत्मा ने नहीं किया। प्रातःकाल की विधि, महाविधि में विराजमान भगवान की। उसके बाद है ध्यान क्या है, खाली होने की कला। आपके विचार बहुत आते हैं, खाली होना अपने आप को, विचारों को शून्य कर देना।
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि।
समाधि मरण की विधि, ये हमारा लक्ष्य है। श्रावक का मनोरथ भी है, साधु का मनोरथ है कि अंतिम हमें समाधि मरण मिले, मैं आराम से शरीर को छोड़ करके चला जाऊं। समाधि मरण की विधि ये पढ़ना, रोज पढ़ो, संस्कार पक्के होंगे। बच्चों को बताओ, इकट्ठे बैठो, आधा घंटा समय लगा लो। समाधि मरण ऐसा अनुभव करें कि अब इस भाव का अंतिम पड़ाव आ गया है, उस समय की बात है। वैसे तो किसी उम्र में किसी को भी छोड़ के जाना पड़ता है, एक क्षण का भरोसा नहीं है, इंद्रियां क्षीण हो जाती हैं, शरीर कमज़ोर पड़ जाता है, क्रश हो जाता है, स्मरण शक्ति घट जाती है, रोग डेरा डालते हैं। अतः ऐसी दशा में तो निश्चित ही मोह, ममता, मूर्छा, राग द्वेष किसी से भी नहीं होने चाहिए। अब निरंतर लड़ रहे कि धन संपत्ति, मकान, दुकान, परिवार कोई मेरा नहीं, शरीर भी मेरा नहीं, मोह छोड़ दो, शरीर भी मेरा नहीं, रहना है घर में रहना है। जैसे हम यहाँ रहते हैं, घर हमारा नहीं है, हम रहे हैं, ऐसे शरीर भी मेरा नहीं, परिवार भी मेरा नहीं, संयोग मिला है इकट्ठे रहने का, बस रह रहे हैं। फिर अब तो इसका कोई भरोसा नहीं कब साथ छोड़ दे, यानी अकेला आया अकेला जाना होगा आत्मा के लिए। अब परिवार से मोह ममता लेश मात्र ना रहे, कुछ बिगड़ रहा है या सुधर रहा है, क्या करना है सब, और आंखें बंद, किसी से कोई वैर विरोध नहीं, अगर हो उसको भुसला दो। अशांति, क्रोध, चिड़चिड़ापन, आर्तरोध, ध्यान, दुख, आकुलता, व्याकुलता, लोभ क्षेत्र मात्र ना रहे, किसी की जन्म मरण में रुचि नहीं लेना, पोते पोती, दोते दोतियाँ आदि के प्रति कोई ममता ना रहे। घर में है तो व्यवहार निभाए पर अंदर से ना रह रहे, अटैचमेंट नहीं रखना, मेरा बेटा, पोता पोती ये सब ठीक है, अपना अपना काम कर रहे हैं, व्यवहार निभाओ, उनका अपना संसार, हमारा अपना संसार, कोई किसी का साथ नहीं। कहते हैं ना, कौन रोता है किसी और की खातर है मेरे दोस्त, सबको अपनी ही बात पे रोना आया, कोई किसी के लिए नहीं रोता। पत्नी पति के लिए, पति पत्नी के लिए, बेटा बेटी के लिए, सब अपने के लिए रोते हैं। वो जो किया तो मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, सबको किसी को कौन रोता है किसी और की खातर है मेरे दोस्त, सबको अपनी ही बात पे रोना आया, मेरा क्या होगा। अशांति, क्रोध, चिड़चिड़ापन, आत्म ध्यान, दुख, आकुलता, व्याकुलता क्षेत्र मात्र न रहे, किसी के जन्म में रुचि न रहे, पोते पोते दोते दोती आदि के प्रति ममता न रहे, घर में है व्यवहार निभाएं पर अंतर में न रह रहे। अब परिवार, समाज, देश की व्यवस्था अवस्था के बारे में कोई वार्तालाप नहीं करना, कोई जानकारी, टिप्पा टिक्की, लास्ट की बात करना, टिक्का टिप्पणी, बुराई भलाई नहीं, अखबार टीवी में कुछ नहीं पढ़ना, समाचार से कोई संबंध नहीं, ये कथा निरर्थक कथा से कर्म बंद होता है, वे कथा नहीं करना, भाव बिगाड़ना। अरे अंत परमात्मा से मंत्र स्वामी प्रभु को अनंत अनंत वंदन, अनंत अनंत नमन। हे निरागी निर्विकारी शुद्ध बुद्ध चैतन्य घन स्वरूपी परम ज्योति सुखधाम, हे वीतरागी परमात्मा, मैं निश्चय निर्णय से केवल शुद्ध आत्मा हूँ, मुझे आपकी अपूर्व शक्ति दे, मुझे शुद्ध आत्मा का स्मरण दे, शुद्ध आत्मा स्वरूप प्रभु मेरे सब प्रकार के दोषों के लिए क्षमा करे, मुझे दया दे, शांति दे, समता दे, सत्य दे, त्याग दे, वैराग्य दे कि हमारे आदर्श अरिहंत परमात्मा है। आपके सद्गुण मुझ में निरंतर उत्कृष्टता के साथ सफरायमान हो, मेरे सब प्रकार के दोषों के लिए क्षमा करें प्रभु।
प्रभु, मैं अनंत काल से शरीर की पूर्ति के लिए कार्य करता आया हूँ। चाहे पशु योनि में था, देव देवी था, मनुष्य बना, मैंने शरीर को महत्व देखो पशु पक्षी क्या करते हैं, एक शरीर के लिए कुत्ता, बिल्ली, भैंस सब शरीर के लिए लगे हुए हैं। मनुष्य क्या कर रहा है, हम भी शरीर को महत्व दे रहे हैं, चौबीस घंटे शरीर के लिए धन कमा रहे हैं। जीव ने तो कुछ किया ही नहीं, जीव को कुछ चाहिए नहीं, तो महत्व किसको देना है? जीव को देना है। देवी देवता चाहे मनुष्य बना, शरीर को महत्व दिया, शरीर की सुंदरता के लिए संसार की कामनाओं और वासनाओं से संबंध बनाने के लिए संपत्ति इकट्ठी की, मैंने बहुत से दुष्कर्म किए, अब मैं आपकी शरण में आ गया हूँ, मेरे तमाम दोषों को क्षमा करें। संसार भोग के आरंभ काल से आज दिन तक मैंने जगत के जीवों की कुछ भी शंका कुशंका की, कराई अनुमोदन किए, कोई भी अपराध किए कराए अनुमोदन किए, किसी प्रकार की विराधनाएं की कराई अनुमोदन किए, कोई भी अंतराय किए कराए अनुमोदन किया, अठारह पाप स्थानकों में संबंधी मैंने कुछ भी अविवेक, अभक्ति, अपकार्य या दोष जाने अनजाने किए कराए अनुमोदन किया, उन सभी दोषों के लिए मैं क्षमा याचना करता हूँ, आलोचना प्रतिक्रमण प्रत्याख्यान करता हूँ, मुझे क्षमा करो। मैं भाव कर्म, नो कर्म, द्रव्य कर्म, मन वचन काया शरीर, शरीर से संबंधित सर्व माया भाव प्रकट परमात्मा के चरणों, आप प्रकट परमात्मा के चरणों में समर्पित करता हूँ। आज और इस क्षण तक आपकी जिस किसी भी आज्ञा का पालन मुझसे न हुआ हो तो अंतःकरण से क्षमा याचना करता हूँ। हे परमपिता परमात्मा, आपकी वाणी में अज्ञान रूपी अंधकार से निकाल कर मुझे आत्मज्ञान बोध करवाया, परम सुख और शांति का परिचय कराया, बाहरमुखी से अंतर्मुखी बनाया, सारा उपयोग जो उपभोग में लगा था उसे आत्मा में लगाकर परम सुख, अनंत शांति और ऐश्वर्य का अनुभव कराया। अंतिम समय में स्वयं को देखूं, स्वयं का यानी जीव, स्वयं का मतलब आत्मा, स्वयं को देखूं, स्वयं को जानूं, स्वयं का बोध करूं, भले ही शरीर में भयंकर वेदना हो, मैं भेद विज्ञान के द्वारा शरीर के सुख महसूस ना करूं, मेरी चेतना शुद्ध हो जाए, शरीर छोड़ते समय मेरा ज्ञायिक भाव जागृत रहे, ऐसी उत्कृष्ट साधना करते करते मैं मृत्यु का वर्ण करूं, भले ही कितने जन्म लग जाने लेने पड़े, मैं मेरा आत्मबोध सम्यक ज्ञान न छूटे। अंत में महाविदेह क्षेत्र में जन्म लेकर आपके दर्शन कर सिद्ध बुद्ध और मुक्त होकर अपने लक्ष्य को प्राप्त करूं। मेरा हर पल हर क्षण यह भाव बना रहे, सतत जागरूकता बनी रहे, अंतिम श्वास तक मुझे आत्म भाव बना रहे। हे प्रभु, हे प्रभु आचार्य भगवान, मेरी यही बोधि लाभ मेरी अंतिम श्वास तक बना रहे, समाधि मरण हो जाए। प्रभु बस आपकी कृपा, आपका अनुग्रह हर पल हर क्षण प्राप्त, ऐसी भावना रखते हैं। अरिहंते शरणम पवज्जामि, सिद्धि शरणम पवज्जामि, साहु शरणम पवज्जामि, केवली पणत्तं धम्मं शरणम पवज्जामि।
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि दे।
नमो अरिहंतानंग नमो सिद्धानंग नमो आर्यनंग नमो जयनंग नमो लोय सब साहुनंग धम्म मंगल मुकिठम ahimsa संयमो तवो देवावित्तं नमः संति जस्पम श्यामा। श्री चतारी मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पनतो धम्मो मंगलम चत्तारी लोगोत्तमा अरहंता लोगोत्तमा सिद्धा लोगोत्तमा साहु लोगोत्तमा केवली पनतो धम्मो लोगोत्तमा चत्तारी शरणं पवज्जामि अरहंते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहु शरणं पवज्जामि केवली पनत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। चार शरण अरहंत शरण सिद्ध शरण साधु शरण धर्म शरण। खूब खूब मंगल हो।
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि दे।